हेलो स्टूडेंट्स, आज मैं आपके साथ MCO one organization theory and behaviour assignment का सेकंड क्वेश्चन डिस्कस करने जा रही हूँ। सेकंड क्वेश्चन के टू पार्ट्स हैं, ए और बी। पार्ट ए में बोल रहा है what do you mean by organizational behaviour, explain meaning and scope of organizational behaviour. तो सबसे पहले हमें क्या करना है, organisational behaviour के बारे में बताना है कि organisational behaviour होता क्या है। फिर उसके बाद हमें बताना है कि जो organisational behaviour है उसका स्कोप क्या क्या है। ठीक है, तो पहले organisational behaviour में हम क्या करते हैं, हम बिहेवियर जानते हैं किसका, पर्सन्स का, जो कि एक organization में काम कर रहे हैं। It is an important aspect to understand others behaviour in an organization. Organization behaviour के थ्रू हम जानते हैं कि जो बाकी लोग हैं उनका बिहेवियर कैसा है जो organization में काम कर रहे हैं, ताकि क्या कर सके हम ह्यूमन बिहेवियर को जान सके और उस ह्यूमन बिहेवियर को जानने के बाद उन ह्यूमंस को इस डायरेक्शन में काम करवा सके ताकि जो हमारे ऑर्गेनाइजेशनल गोल्स हैं उन्हें हम अचीव कर सकें। तो सबसे पहले मैंने क्या किया है, ऑर्गेनाइजेशनल गोल, organization behaviour के बारे में बताया है और फिर वो जो organization behaviour है उनको अलग-अलग ऑथर ने किस तरह से एक्सप्लेन किया है उसके बारे में भी बताया है। जैसे कीथ डेविस है, उसने कहा है कि organizational behaviour is an academic discipline that is concerned with understanding and relating human behaviour in an organization behaviour. कह रहा है कि जो कीथ डेविस है उसने बताया है कि organisational behaviour में हम क्या करते हैं, ह्यूमन बिहेवियर के बारे में जानते हैं, समझते हैं। इसका जो मेन फोकस होता है वो किस पे होता है, it focus on the complex human factor in the organization. Main ध्यान कहाँ होता है organisational behaviour में, ह्यूमन फैक्टर्स के ऊपर कि ह्यूमन बिहेवियर कैसा है, वो कैसे बिहेव करते हैं, कैसा एक चीज़ का या एक थिंग का ह्यूमन बिहेवियर पर इफ़ेक्ट पड़ता है, ह्यूमन कैसे उसके ऊपर रिएक्ट करते हैं, इन सब के बारे में किसने बताया है हमें, लूथन्स ने। ऐसी अलग अलग राइटर्स ने बताया, जैसे लू, लू, लूथन ने हमें ऐसे बता दिया, जो आपका कीथ डेविस है उसने अलग डेफिनेशन दे दी। इस तरह से अलग अलग जो ऑथर है उन्होंने अलग अलग तरीके से organisational behaviour को एक्सप्लेन किया है। अगर हम इसके स्कोप की बात करते हैं कि organisational behaviour के क्या स्कोप है, तो देखिए बेटा, जो organisational behaviour है उसका मेन स्कोप इंडिविजुअल्स है, ग्रुप्स हैं और स्ट्रक्चर है। कौन सा स्ट्रक्चर? ऑर्गेनाइजेशनल स्ट्रक्चर। क्योंकि हम organisational behaviour की बात करें तो organization की बात करते हैं, वहाँ पर इंडिविजुअल पर्सन काम करते हैं, अलग अलग तरह के पर्सन काम करते हैं। फिर जब वो एक ग्रुप में इकट्ठा हो जाते हैं, जब वो एक ग्रुप में काम करने लग जाते हैं तो वो इंडिविजुअल से क्या बन जाते हैं, ग्रुप बन जाते हैं। और फिर बात आ जाती है कि इसकी ऑर्गेनाइजेशनल स्ट्रक्चर की। तो इंडिविजुअल बिहेवियर में हम क्या देखते हैं, इंडिविजुअल बिहेवियर में हम देखते हैं कि जो एक पर्सन है वो किस किस तरह से रिस्पॉन्स करता है, ठीक है। जो वो रिस्पॉन्स करता है वो या तो इंटरनल यानी या तो उसका इंटरनल बिहेवियर होता है कि जैसा उसका नेचर है, इनहेरिटेड है यानी कि जन्म से ही जैसा है, ठीक है, या फिर एक्सटर्नल होता है यानी कि आसपास के एनवायरनमेंट ने जैसा उसे बना दिया है या जैसे एनवायरनमेंट में वो काम कर रहा है। तो अगर हम नॉर्मल बात लैंग्वेज में बात करें तो it is the way a person reacts in different situation, कि अलग अलग सिचुएशन में एक पर्सन कैसे रिएक्ट करता है वो हम क्या किसमें पढ़ते हैं उसके बारे में हम इंडिविजुअल बिहेवियर में पढ़ते हैं। तो जो स्कोप ऑफ ऑर्गेनाइजेशन बिहेवियर है वो मेनली तीन में काम करता है। फर्स्ट है आपका इंडिविजुअल बिहेवियर, सेकेंड है ग्रुप बिहेवियर और थर्ड है स्ट्रक्चर। तो बता रहा है कि जो इंडिविजुअल करेक्टरिस्टिक्स है वो दो तरह के होते हैं। फर्स्ट इनहेरिटेड करेक्टरिस्टिक्स और लर्न करेक्टरिस्टिक्स। इनहेरिटेड में क्या होता है कि जैसा पर्सन सीखता है कहाँ से, जो उसके हम कहते हैं ना जीन्स, पेरेंट्स के जीन्स होते हैं या फिर आप कहते हैं इननेट कोई क्वालिटीज़ होती है, वो आपकी किस में आ जाती है, इनहेरिटेड करेक्टरिस्टिक्स जो पेरेंट्स से वो उसको मिलती है, ठीक है। The uh, gifted feature an individual possesses by birth is considered as inherited characteristics, जो उसको जन्मजात मिले हैं। दूसरे लर्न करेक्टरिस्टिक्स, लर्न कौन से होंगे, जो उसने अपने ग्रुप से सीखे हैं, आसपास के माहौल से सीखे हैं, वो किस में आ जाते हैं, हमारे लर्न करेक्टरिस्टिक्स में आ जाते हैं, जो हम ऑब्जर्विंग से, प्रैक्टिस से, लर्निंग से सीखते हैं। अब अगर हम बात करें इंडिविजुअल बिहेवियर में, तो हम इंडिविजुअल बिहेवियर में पढ़ते हैं पर्सनालिटी के बारे में कि सामने वाले की पर्सनालिटी कैसी है, उसका परसेप्शन क्या है, क्या सोचता है, वैल्यूज़ एंड एटीट्यूड क्या है, वो किस बात को मानता है, वो उसमें उसके बिलीव्स क्या है, उसका एटीट्यूड क्या है डिफरेंट थिंग्स के ऊपर, लर्निंग कैसी है उसकी, और मोटिवेशन क्या है कि किस, देखो दो तरह की मोटिवेशन होती है, एक आपके इंटरनल होती है, एक एक्सटर्नल होती है। लर्निंग होती है जिसमें पर्सन सीखता है बाहर से, वो सारी चीज़ें हमारी किस में आ जाती हैं, इंडिविजुअल बिहेवियर के फीचर्स में। दूसरा आता है आपका ग्रुप बिहेवियर। तो ग्रुप बिहेवियर क्या होता है, जब दो या दो से ज़्यादा लोग इंटरेक्ट करते हैं, इंटरडिपेंडेंट हो जाते हैं एक दूसरे पर और मिलकर काम करते हैं, तो हम कह सकते हैं कि वो एक ग्रुप है। A group behaviour can be stated as a course of action a group takes as a family. जब मिलके काम करते होते हैं ना, जैसे स्ट्राइक करें तो एक इंसान नहीं करता, पाँच से छः लोग कर रहे हैं, स्ट्राइक कर रहे हैं, तो वो हमारा क्या कहला सकता है, ग्रुप कहला सकता है, ठीक है।
अगर हम ग्रुप की बात करें तो ग्रुप भी दो तरह के होते हैं, फॉर्मल ग्रुप और इनफॉर्मल ग्रुप। फॉर्मल ग्रुप कौन से होंगे? जो आपके वर्क से रिलेटेड होंगे, जैसे कि काम से आप कोई एक जैसा काम कर रहे हैं तो आप अपने ग्रुप एक्टिविटी करें। और इनफॉर्मल क्या होगा कि अगर आप अलग-अलग काम करते हैं बट लेकिन अगर आप किसी से इमोशनली अटैच हैं या फिर आप किसी से अपनी पर्सनल थिंग्स शेयर कर रहे हैं तो वो आपका इनफॉर्मल ग्रुप हो जाएगा। तो जो फॉर्मल इनफॉर्मल ग्रुप्स होते हैं उसमें क्या क्या आ जाता है? आपका वर्क ग्रुप आता है, ग्रुप डायनामिक्स आते हैं, डायनामिक ऑफ कॉन्फ्लिक्ट आती है, communication आती है, लीडरशिप की बात करते हैं हम, मोराल की बात करते हैं। फिर आता है आपका organization, जो हम थर्ड स्कोप है हमारा organisational behaviour का। इसमें हम स्ट्रक्चर की बात करते हैं, प्रोसेस की बात करते हैं, एप्लीकेशन की बात करते हैं, किसकी? Organization की। तो इसमें हम पढ़ेंगे ऑर्गेनाइजेशन क्लाइमेट के बारे में कि ऑर्गेनाइजेशन का क्लाइमेट कैसा है। क्लाइमेट का मतलब वो नहीं कि ठंड है गर्मी नहीं, कि जहाँ हम काम कर रहे हैं वहाँ कैसा माहौल है उसके बारे में। ऑर्गेनाइजेशनल कल्चर क्या है कि वो किन बातों में बिलीव करते हैं, किस तरह से उनके बिलीव्स क्या है, उनके वैल्यूज़ क्या है, वो कौन-कौन से रूल्स रेगुलेशंस अपनाते हैं, ऑर्गेनाइजेशन में चेंजेस क्या क्या हैं, ऑर्गेनाइजेशनल इफेक्टिवनेस की बात की जाती है, ऑर्गेनाइजेशनल डेवलपमेंट की बात की जाती है। इस तरह से पार्ट ए में हमने किसकी बात की है? Organisational behaviour और इसके स्कोप की। आप चाहें तो इनको ऑर्गेनाइजेशनल क्लाइमेट या जो भी मैंने पॉइंट्स आप बताए हैं उनको और डिटेल में कर सकते हैं, बट अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन इतना सफिशिएंट है, इसलिए मैंने इनको और आगे एक्सप्लेन नहीं किया है। अब आते हैं पार्ट बी पे, उसमें है what is effective communication, discuss the significance of communication in organization. तो बताना है आपको effective communication क्या होते हैं और उसकी इंपॉर्टेंस क्या है। तो सबसे पहले मैंने आपको बत, इस क्वेश्चन में बताया है कि effective communication होता क्या है। इस effective communication में हम आइडिया एक्सचेंज करते हैं, थॉट्स, ओपिनियन, नॉलेज, डाटा, ये हम एक्सचेंज करते हैं so that the message is received and understood with clarity and purpose. Effective communication तभी होगा जब कोई रिसीवर और जो सेंडर है उन दोनों के बीच में किसी तरह की कोई नॉइज़ नहीं होगी, जैसा सामने वाला समझाना चाहता है, ठीक है, सेंडर आपको जो बताना चाहता है मैसेज और रिसीवर उसी वे में एक्सेप्ट करता है मैसेज को, तो वो effective communication होती है। और इसके साथ साथ जो सेंडर और रिसीवर होते हैं वो दोनों ही सेटिस्फाइड फील करते हैं। Communication occurs in many forms, verbal, non verbal, written, visual, listening, बहुत तरह की communication होती है, इसके बारे में हमने पढ़ा भी है, ठीक है।
अगर हम चाहते हैं कि हमारी कम्युनिकेशन इफ़ेक्टिव बने तो उसके लिए हम, हमें जो कम्युनिकेशन है वो कैसी होनी चाहिए? क्लियर होनी चाहिए, करेक्ट होनी चाहिए, कंप्लीट होनी चाहिए, कंसाइज होनी चाहिए, कंपैशनेट होनी चाहिए। ऐसा नहीं है बहुत बड़ी बड़ी आपने कम्युनिकेट करे तो बहुत सारा आपने बोल दिया तो सामने वाले को समझ में ही नहीं आया। तो अगर हम एलिमेंट्स की बात करें कि जो कम्युनिकेशन है वो इफेक्टिव कब बनती है, तो फर्स्ट तब बनती है जब क्लियर मैसेज है, जो आप बताना चाहते हैं सामने वाले को समझ में आ रहा है, ईजी है, सिंपल है, अंडरस्टैंडेबल है, करेक्ट मैसेज आप दे रहे हैं, ठीक है। पहला तो क्लियर है कि जो आप समझा रहे हैं वो सामने वाले को क्लियर समझ में आए। दूसरा करेक्ट मैसेज हो, ऐसा नहीं हो कि जो इन्फॉर्मेशन है वो फॉल्स हो, नहीं, करेक्ट होनी चाहिए, ग्रामेटिकल मिस्टेक नहीं होनी चाहिए, सब कुछ एरर फ्री होनी चाहिए। कंप्लीट मैसेज होना चाहिए, आधी अधूरा नहीं होना चाहिए। प्रिसाइज मैसेज होना चाहिए, प्रिसाइज मतलब शॉर्ट हो, ठीक है। बहुत लंबा भाषण दे देंगे तो समझ में नहीं आएगा सामने वाले को। रिलायबिलिटी होनी चाहिए कि हाँ जो इन्फॉर्मेशन आप दे रहे हैं वो सही है। Consideration of the recipient, it means कि जो भी आप कम्युनिकेट कर रहे हैं, जो आपका कम्युनिकेशन का माध्यम है, सोर्स है, वो इस तरह का होना चाहिए कि प्लान्ड हो, keeping in mind the attitude, language, knowledge, education level and position of the receiver, कि भी रिसीवर के अकॉर्डिंग दे। ऐसा है कि अगर आप इलेवेंथ क्लास के स्टूडेंट्स को बीकॉम का कुछ समझाने लगेंगे तो उसको समझने में प्रॉब्लम होगी। Sender courtesy, the message so drafted must reflect the sender's courtesy, humbleness and respect towards the receiver. ऐसा नहीं बदतमीजी से बात करें, कुछ भी बोले जा रहे हैं, वो चीज़ नहीं होनी चाहिए। तो इफेक्टिव कम्युनिकेशन से बहुत सारी चीज़ें अच्छी होती है। ये मैनेजर के लिए भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है ताकि वो अपनी बेसिक रिस्पॉन्सिबिलिटी को पूरा कर सके, like planning, organising, leading, controlling, ठीक है। सिग्निफिकेंस में पहला आता है आपका बिल्डिंग ट्रस्ट। इससे ट्रस्ट बना रहता है, क्योंकि देखिए अभी बात हुई थी कि जो मैसेज होना चाहिए वो क्लियर होना चाहिए, रिलायबल होना चाहिए, तो ट्रस्ट बनता है कि हाँ सामने वाला सही बोल रहा है, ठीक है। आप एक रोल मॉडल कितना सामने आते हैं सामने वाले के। प्रिवेलिंग और रिजॉल्विंग प्रॉब्लम्स, अगर कोई प्रॉब्लम है और आपने कम्युनिकेट कर लिया है, डायरेक्ट पूछ लिया है, आपस में आ, कहते हैं ना बात कर ली है, तो उससे क्या होता है कि जो प्रॉब्लम है वो इजीली सॉल्व हो जाती है। प्रोवाइडिंग क्लैरिटी एंड डायरेक्शन, देखिए जितनी ज़्यादा इफेक्टिव कम्युनिकेशन होगी उससे क्या होगा कि जो आप you are able to deliver clear expectation and objective for your team. अगर आप एक मैनेजर हैं या आप एक लीडर हैं तो अपने टीम को अच्छे से बता पाएंगे। फिर है क्रिएट बेटर रिलेशनशिप बनेगी, इंक्रीज एंगेजमेंट, जो लोग हैं आपस में एंगेज अच्छे से हो पाएंगे, किसी को किसी की बात समझ में आ रही है तो ही वो आपस में बात करेंगे ना।
इम्प्रूव प्रोडक्टिविटी, जो आपकी organization की प्रोडक्टिविटी है उससे इम्प्रूव होगी। Effective communication के थ्रू कन्फ्लिक्ट नहीं होगी, और अगर होगी तो बहुत जल्दी रिजॉल्व हो जाएगी, सॉल्व हो जाएगी। communication बहुत अच्छे से होगी तो वर्कलोड और डिस्ट्रैक्शन है वो मिनिमाइज़ कर पाएँगे, तो प्रोडक्टिविटी इम्प्रूव होगी। प्रमोट टीम बिल्डिंग, इससे क्या होगा कि अगर communication अच्छी चल रहा है, सब कुछ सही चल रहा है, जो सब सेंडर भेज रहा है वैसा रिसीवर रिसीव कर रहा है, तो टीम बिल्डिंग प्रमोट होती है, ग्रुप बनते हैं आपके। With improve communication team members will be better able to rely on each other. और इससे क्या होगा, जो टीम मेंबर्स होंगे वो आपस में फील करेंगे कि हम एक ग्रुप की तरह हैं, और इस तरह से जो आपकी टीम बिल्डिंग है वो प्रमोट होगी। तो ये है हमारे significance of effective communication. I hope कि आपको दोनों क्वेश्चंस बहुत अच्छे से क्लियर हो गए होंगे। Thank you students.